अब हर किसी के पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं होते कि वो नए आईफोन्स को बाय कर सकें, तो इस वजह से लोग सेकंड हैंड आईफोन्स को लेना प्रेफर करते हैं। एंड सेकंड हैंड आईफोन्स की मार्केट काफ़ी ज़्यादा ह्यूज है, तो उसमें बहुत ज़्यादा फ्रॉड भी होता है। लोग अलग अलग जगह पर जाकर आईफोन्स को बाय करने की कोशिश करते हैं, like second hand mobile shops, कुछ लोग OLX पे सर्च करते हैं एंड कुछ लोग रिफर्बिश्ड आईफोन्स को देखते हैं। तो आज इस वीडियो में स्पेशली मैं बात करने वाला हूँ OLX की, क्योंकि OLX पे बहुत ज़्यादा लेन देन होता है आईफोन्स का, बहुत ज़्यादा सेल एंड बाय होते हैं। एंड मैंने अपना ये iPhone XR भी OLX से ही बाय करा था। तो अगर आपको एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए मेरे इस iPhone XR पे मैंने कितने का बाय करा था, कब बाय करा था एंड इसके साथ मुझे क्या क्या सामान मिला था, इसकी बैटरी हेल्थ वगैरह कितनी थी, मतलब आपको इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए एंड मेरा एक्सपीरियंस चाहिए, मैंने किस तरीके से डील करी थी, तो आप मुझे कमेंट्स में जरूर बता देना। तो इस वीडियो में मैं स्पेशली बात करने वाला हूँ OLX पे होने वाले फ्रॉड से बचने के लिए आप किस तरीके से OLX पे होने वाले फ्रॉड से बच सकते हैं, क्योंकि मुझे ऑलमोस्ट पाँच या छः साल हो गए हैं OLX पे डीलिंग करते हुए एंड मैं बहुत सारी चीज़ों को सेल या फिर परचेज करता रहता हूँ OLX पे, तो मुझे अच्छा खासा एक्सपीरियंस है एंड मुझे कहीं ना कहीं ऐड को देखते ही पता चल जाता है कि यह बंदा फेक है या रियल है। एंड इसी एक्सपीरियंस पे बेस्ड मैं आपको इन्फॉर्मेशन एंड नॉलेज देने वाला हूँ ताकि आप लोगों को कुछ हेल्प हो सके एंड जो भाई लोग सेकंड हैंड आईफोन्स को बाय करने जा रहे हैं तो उनको कुछ हेल्प मिल सके। Hey guys, myself Ankit, you are watching GadgetsLife, let's begin. तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक रियल लाइफ एग्जांपल दिखाना चाहता हूँ। मैंने OLX पे कुछ टाइम पहले आईफोन सर्च करा था एंड एक कमाल की चीज़ है वो आपको मैं शो करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने आईफोन सर्च करा OLX पे एंड उसके बाद मुझे बहुत सारे आईफोन शो हो गए। तो आप देख सकते हैं ये iPhone 11 ब्लैक 26,000 का ये दिखा रहा है दिल्ली में। तो उसको मैंने फर्दर देखा तो फोटोज़ बहुत ज़्यादा ओरिजिनल लग रहे हैं एंड कहीं से लगता नहीं है कि ये एक फेक एड है। उसके बाद मैंने नीचे जब जाके स्क्रॉल करके देखा तो आप देख सकते हैं डिटेल्स भी इसने अच्छी तरीके से दे रखी हैं, नो डेंट वगैरह दे रखा है, बैटरी हेल्थ है 95% एंड केवल चार महीने पुराना है, ओरिजिनल बिल, बॉक्स, चार्जर सब कुछ ये दे रहा है। तो मुझे डाउट हुआ इस ऐड पे, फिर मैंने फर्दर सर्च करा। उसके बाद मैंने देखा सेम फोटोज़ के साथ हमारी एक और ऐड थी एंड उसमें फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ इसका प्राइस था। उसमें एक दो फोटोज़ और थी एंड बाकी फोटोज़ बिल्कुल सिमिलर थी, आप देख सकते हैं केवल इसमें दो फोटोज़ और हैं। तो इस बंदे ने देख सकते हैं इतनी भी डिटेल्स नहीं डाली हुई जितनी उस बंदे ने डाली हुई है। तो ऑब्वियसली इसका मतलब ये कि वो वाली जो ऐड थी हमारी वो फेक थी एंड इस वाली ऐड से उस पर्सन ने फोटोज़ को चुराया था एंड एक फेक ऐड बना डाली थी अपने लिए। तो गाइस आपको मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इन फेक एड्स को जज करना बहुत ज़्यादा आसान है, क्योंकि जो ये लोग हैं जो फ्रॉड करते हैं वो नए नए तरीकों को अपना रहे हैं, नई नई चीज़ों को निकाल रहे हैं फ्रॉड करने के लिए। एंड मुझे लगता है कि जो नया बंदा होता है, कोई OLX पे सर्च करता है किसी भी फ़ोन को वो बाय करने की कोशिश करता है तो उसके साथ फ्रॉड ईजिली हो सकता है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं इस जाल में फंस जाएगा एंड उसे लगेगा यार ओरिजिनल पिक्स हैं, बिल्कुल ओरिजिनल ऑथेंटिक लग रही है एंड वो उसको रिप्लाई करेगा। तो मैं बताता हूँ ऐसे बहुत सारे केस मेरे साथ ऑलरेडी हो चुके हैं। तो इसमें बेसिकली एक सबसे बड़ी चीज़ निकल कर आती है वो है अगर फेक एड्स की आपको पहचान करनी है तो सबसे बड़ा जो सोल्यूशन है उस चीज़ का वो ये है कि जो इन एड्स का होता है प्राइस वो बहुत ज़्यादा कम होता है। तो ये बेसिकली करते क्या है कि ये प्राइस किसी भी फ़ोन का आईफोन का स्पेशली ये बहुत ज़्यादा कम करके डाल देते हैं, जिस वजह से जो बिगिनर्स हैं वो लालच में आ जाते हैं एंड उन्हें लगता है कि यार कहीं ना कहीं जो प्राइस है बहुत ज़्यादा कम दिखा रहा है एंड मैं इससे बात करके देखता हूँ। तो वो डेफिनेटली उसके बाद बात करके उसको रिप्लाई करते हैं एंड वो सबसे पहले उस पर एडवांस मांगते हैं, मतलब पाँच या छः हज़ार रुपये का या पाँच या दस परसेंट एडवांस मांगते हैं उस प्राइस पे। तो बंदे को कहीं ना कहीं लगता है यार पच्चीस हज़ार में मुझे आईफोन मिल जाएगा तो पाँच हज़ार रुपये देने में क्या बुराई है, मतलब पाँच हज़ार रुपये अभी दे दूंगा एंड बीस हज़ार रुपये बाद में देके मुझे एक iPhone 11 मिल जाएगा। तो डेफिनेटली वो पाँच हज़ार रुपये दे के फिर फरार हो जाएगा एंड आपके हाथ में कुछ भी नहीं आने वाला है। तो गाइज इसी तरीके से ये लोग फ्रॉड करते हैं। तो आपको मैं टिप्स देना चाहूँगा कि OLX पे आप जब भी कोई भी फ़ोन बाय करने जाते हैं एंड मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ आपको किस तरीके से चलना है। तो सबसे पहले आप किसी भी फ़ोन को सर्च करेंगे जिसको आप बाय करने जा रहे हैं, तो आप उसकी एड्स को पहले अच्छी तरीके से देखिए। आपको ये देखना होगा कि जो फोटोज़ है वो ओरिजिनल लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं, ऐसा तो नहीं इंटरनेट से निकाल के किसी बंदे ने फोटोज़ उसमें चिपका दिए हैं। तो आपको ये सब चीज़ें अच्छी तरीके से देखनी होंगी कि ये फोटोज़ रियल है या नहीं है। एंड जो प्राइस है, सबसे बड़ी चीज़ होती है प्राइस, आपको वो देखना है। मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा अगर किसी भी ऐड का प्राइस कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ज़्यादा है तो वो चल जाएगा, बट अगर बहुत ज़्यादा कम प्राइस है तो डेफिनेटली फ्रॉड है। एंड मैं आप लोगों को एक ही चीज़ बताना चाहूँगा, एक ही चीज़ समझाना चाहूँगा कि अगर आप लोग उस जगह पर खुद को रख के देखेंगे तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा कि वो फेक ऐड है या रियल ऐड है। क्योंकि आप खुद सोचिए, अगर आपने कोई फ़ोन पचास हज़ार रुपये का बाय करा है तो आप उसको पच्चीस हज़ार रुपये का कैसे सेल कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डिमांड करने की कोशिश करेंगे एंड आप सोचेंगे मेरा फ़ोन चालीस हज़ार, बयालीस हज़ार, तैंतालीस हज़ार का बिक जाए। तो डेफिनेटली जो जेन्युइन एड्स होती है वो उनके प्राइस कहीं ना कहीं हाई होते हैं एंड एड को ही देख के चल जाता है, पता है कि ये एक फेक एड है या फिर एक रियल एड है। एंड अभी जो आपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखी थी उसमें आपने देखा ही होगा कि जो फेक एड थी वो उसका पता लगाने का कोई भी तरीका नहीं था अगर हम प्राइस को हटा दें, क्योंकि आप देख सकते हैं जो फोटोज थी वो भी बिल्कुल रियल थे एंड उसके नीचे जो डिटेल्स थी वो भी इतनी ज़्यादा अच्छी लग रही थी कि 95% बैटरी हेल्थ है, चार महीने पुराना है, बिल्कुल ओरिजिनल लग रहा था एंड ऐसा लग रहा था ये एक जेन्युइन सेलर है। तो आपको सबसे पहली चीज़ देखनी है वो प्राइस। जिस एड का बहुत ज़्यादा कम प्राइस है मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप उनसे दूर ही रहें, या फिर अगर आप उनसे बात भी करते हैं तो पेमेंट की कोई भी बात मत करिए, कोई भी एडवांस या ऑनलाइन ट्रांसफर की बात मत करिए एंड गलती से भी कभी भी कोई भी ट्रांसफर मत करिए। एंड रही दूसरी बात, किसी किसी आईफोन के साथ आपको बॉक्स या बिल नहीं मिलता है तो मैं समझ सकता हूँ किसी किसी के पास जो बॉक्स या बिल मिसप्लेस हो जाता है, खो जाता है। तो मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करना चाहूंगा कि आप लोग उनसे प्रॉपर उनकी आईडी लें एंड कहीं ना कहीं रिटर्न में साइन करवा के आप उनसे लें कि उन्होंने आपको ये इस डेट को फोन सेल करा है एंड कहीं ना कहीं एक प्रूफ रहेगा उनके पास भी आपके पास भी एंड ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड अगर इन केस कोई पर्सन ऐसा करने से मना करता तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप उस पर्सन से दूर ही रहिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि किसी का भी आप लोगों में से पैसा वेस्ट हो एंड किसी के भी साथ कोई भी किसी भी तरह का फ्रॉड हो। तो गाइस फिलहाल यही दो ऐसे तरीके हैं जिनसे आप फ्रॉड से बच सकते हैं। एक्चुअल में तरीके तो बहुत ज़्यादा हैं बट एक्चुअल में जो फ्रॉड करने वाले लोग हैं वो बहुत ज़्यादा एडवांस होते जा रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं एक ऐसी टेक्निक्स मिलती जा रही हैं जिसकी वजह से जो अपनी एड्स को वो रिप्रेजेंट करते हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ओरिजिनल लगती हैं एंड ऐसा बिल्कुल भी लगता नहीं कि एक फेक एड है। तो सबसे ज़्यादा कम प्राइस अगर कोई एड में आपको ऑफर कर रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा कोई फ़ोन सस्ता दे रहा है आधे से भी कम प्राइस में, तो उस एड को बिल्कुल भी एंटरटेन गलती से भी मत करना। या फिर अगर किसी भी पर्सन के पास जो फोन है उसका बिल या बॉक्स नहीं है, अगर वो फोन वारंटी में नहीं है एंड अगर वो अपनी आईडी देने से आपको मना कर रहा है, वो आईडी नहीं दे पाएगा, तो उस पर्सन से भी आप बिल्कुल दूर रहना। तो गाइज यही दो ऐसे तरीके हैं जिसके साथ अगर आप चलेंगे तो आपके साथ कभी भी फ्रॉड हो ही नहीं सकता है। तो I hope guys आपको कुछ हेल्प मिली होगी इस वीडियो से। अगर आप चाहते हैं इस टॉपिक पे मैं और कुछ वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कर देना एंड अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो please make sure to subscribe this channel along with bell icon. So मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.